अपने फेसबुक और Google Ads website पे चला देना, ब्रांडिंग पे फोकस नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ एड्स करते रहना और campaign में हर दिन चेंजेस करते रहना, हर दिन हर घंटे चेंज किए जा रहे हैं, चेंज किए जा रहे हैं। कुछ ऐसी गलतियाँ जो सारे बिजनेस ओनर करते हैं और अपना बहुत सारा पैसा बर्बाद कर देते हैं digital marketing पे। तीन ऐसी खतरनाक गलतियाँ मैं बता रहा हूँ जो आपको नहीं करनी है, जिससे आप अपना बहुत सारा पैसा बचा सकते हो और उससे आप सेल्स जनरेट कर सकते हो। चलो समझते हैं कौन सी वो तीन गलतियाँ हैं और कैसे इनको अवॉइड करना है। तो जो लोग इस चैनल पे नए हैं, मुझे नहीं जानते हैं, hi this side Aditya and I run a performance marketing agency where I have worked with 200 plus brands globally in last 7 years. Number one, using your website to run ads. अब बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं, उन्होंने भाई बहुत सुंदर सी website बना रखी है, बहुत सारे पेजेस बना रखे हैं, सोशल मीडिया आइकन्स वाइकन्स लगा रखे हैं, सब कुछ कर रखा है और वो सोचते हैं कि यार हम तो इस पे ऐड चलाएँगे, हम लैंडिंग पेज क्यों बनाएँ, हम अलग से ऑफर्स क्यों दें, हमें ऑफर्स नहीं देना है, we don't want to give any offers, we want to target only premium audience. बहुत सारे ऐसे मिसकंसेप्शंस लोग बना लेते हैं। एक मेरे क्लाइंट है, ठीक है, वो पिछले दो ढाई साल तीन साल से ना परफॉर्मेंस मार्केटिंग कर रहे हैं, ठीक है, अपने एक ब्रांड के लिए। उनका एक किड्स का टी शर्ट का ब्रांड है और बहुत सालों से कर रहे हैं, तो उनका वो वाला बिजनेस हम नहीं संभालते हैं, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी वो किसी ना किसी एजेंसी से काफी पहले टाइम से कनेक्टेड है। उनका एक दूसरा बिजनेस है, वो हम संभालते हैं, बट हमारी बात होती रहती है। डेढ़ दो साल से तीन साल से वो अपने ब्रांड को बहुत पोजिशनिंग करने में लगे थे, प्रीमियम में सारी चीजें और बहुत सारे चेंजेस करते थे, बहुत सारे अलग अलग चेंजेस करते रहते थे हर दिन और अपने website पे ऐड चलाते थे, ठीक है। तो उनको तो website पे ऐड चलाना जरूरी था क्योंकि ऑलरेडी उनका शॉपिफाई स्टोर था, ठीक है, बट वो अपनी प्रोडक्ट की प्राइसिंग कभी कम नहीं कर रहे थे और बहुत ज्यादा लॉसेस हो रहे थे उनको काफी टाइम से, बहुत ज्यादा ट्राई टेस्ट किया। फाइनली एक बार हमारी बात हो रही थी, मैंने सजेस्ट किया, मैंने कहा सर एक बार ना प्राइस कम करके देखो, थोड़ी प्राइस कम करो, इंडियन मार्केट है, ऑलरेडी लोगों के माइंड में प्राइस सेट रहती है, ठीक है, कितना प्रीमियम प्रीमियम कर लो, एक ही बंदा हो सकता है जो मर्सिडीज बीएमडब्ल्यू जैगुआर से चले और वही बंदा हो सकता है जो कहीं खड़े होकर चाय पी रहा हो, ठीक है। तो इंडिया में अलग अलग लोग बिहेवियर हो सकते हैं, जरूरी नहीं है जो काफी हाई एंड वैल्यू वाला बंदा है उसको बाकी चीजों में इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है, या फिर वो पैसा बचाना नहीं चाहता है। इवन मैं जितने बड़े बड़े क्लाइंट्स के साथ काम करता हूँ, बहुत तगड़ा नेगोशिएट करते हैं भाई, बहुत तगड़ा, ठीक है, तो उनको अपने सौ रुपए हजार रुपए भी बचाने हैं। मैंने उनको कहा कि सब प्रोडक्ट प्राइस सेम कर दो, ठीक है, और प्रोडक्ट प्राइस थोड़ा थोड़ा कम कर लो, आप इतना कर लो कि आपकी इकोनॉमिक्स इफेक्ट ना पड़े। भाई साहब उनको उतने बजट में जहाँ उनको दिन की एक सेल दो सेल आ रही थी, उनको भर भर के सेल्स आने लगी। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अगर आप Lead Generation कर रहे हो, स्पेसिफिक मैं बात कर रहा हूँ उन लोगों की जो कर रहे हैं Lead Generation, आप website पे एड्स ना रन करें। website पे एड्स रन करने से क्या होगा, ट्रैफिक आप website पर भेजोगे, लोग आपके सोशल मीडिया आइकन्स देखेंगे, अलग अलग पेजेस देखेंगे, इधर से क्लिक करके उधर निकल जाएँगे, कहीं और चले जाएँगे और शायद वो फॉर्म भरें या ना भरें। तो ये सबसे पहली गलती जो लोग करते हैं वेबसाइट पे Ads रन करके। अगर आप Lead Generation कर रहे हो तो आप एक बढ़िया सा लैंडिंग पेज बनाओ। मैंने लैंडिंग पेज बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, आप ऑलरेडी जाके देख सकते हो कैसे लैंडिंग पेज डिजाइन करना है। लैंडिंग पेज अगर आप बनाते हो तो उसमें ध्यान रहे आप ऑफर्स डालो और प्राइजेस को हाईलाइट करो, ठीक है, अगर कर सकते हो तो। नहीं प्राइस को हाईलाइट कर सकते हो तो कुछ फ्रीबीज दो, कुछ गिफ्ट दो, कुछ गिव अवेज दो, बोगो दो, buy one get one free दो। यही चीज मैंने अप्लाई करी उस वाले ब्रांड जिसकी मैं अभी आपको कहानी सुना रहा था, ठीक है, कि उनके साथ क्या चेंजेस हुए, क्या हम लोगों ने उसमें चेंजेस किए और किससे और कौन से चीजों से उनकी सेल्स बढ़ गई। तो ध्यान रहे, चाहे आप ई कॉमर्स कर रहे हो, डी टू सी ब्रांड है आपका, या Lead Generation, अगर Lead Generation है तो, तो आप एक लैंडिंग पेज बनाओ और वहाँ पे भेजो ट्रैफिक। अगर आपकी वेबसाइट है, आप D to C brand own कर रहे हो, तब भी आप अपनी वेबसाइट को बहुत ऑप्टिमाइज करो, वहाँ पे ऑफर्स दो, और ऐसे ऑफर्स होने चाहिए जो मार्केट से हटके हो। पॉइंट नंबर टू, Brading पे फोकस नहीं करना। Let me tell you one thing, ads don't work in silos, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ Ads Ads करते रहोगे, परफॉर्मेंस मार्केटिंग करते रहोगे और आपके Ads चल जाएँगे। एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक बंदा है जिसको स्किन का कोई ट्रीटमेंट करना है, उसने सर्च किया भाई best skin clinic near me या बेस्ट डर्मेटोलॉजिस्ट नियर मी, उसने एक क्लिनिक का ऐड देखा, क्लिक किया और जाके उसने फॉर्म भर दिया। अब भाई उससे सारी बात बात हो गई, बोला हाँ सर कल मैं आऊँगा, ऐसा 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 है। पर आपको क्या लगता है, क्या उसने सिर्फ आप ही का फॉर्म भरा है? उसने हो सकता है किसी और भी का लोगों का फॉर्म भर दिया हो। दूसरी चीज, आपको ऐसा क्या लगता है कि दूसरे दिन जब वो सो के उठेगा सुबह, वो सीधा कुछ नहीं सोचेगा आपके ब्रांड के बारे में, कहीं सर्च नहीं करेगा, वो ना Instagram पे देखेगा ना गूगल में बिजनेस पे देखेगा, चुपचाप उठ के चला आएगा आपके क्लिनिक और कहेगा कि भाई ये पैसे पकड़ो और हमारा इलाज कर दो, हमारा ट्रीटमेंट कर दो। ऐसा नहीं होने वाला। हो सकता है कोई छोटे मोटे टिकट साइज का बंदा आ जाए, बट अगर किसी को पैसे खर्च करने हैं, ज्यादा पैसे खर्च करने हैं, वो हंड्रेड वन परसेंट आपको जाके एक बार एटलीस्ट Instagram पे देखेगा कि भाई आपकी ब्रांडिंग कैसी है, आपको क्लिनिक दिखता कैसा है, आप क्या क्या कर रहे हो, आपके प्रोडक्ट्स क्या है, सर्विस क्या है। आपको जाके गूगल में बिजनेस पे चेक करेगा कितनी दूर पे है, कितना आपने लोकेशन क्या है, रिव्यूज कितना है, रेटिंग्स कितनी है। तो मैं हमेशा फोकस करता हूँ सारे बिजनेस ओनर को कि भाई आप ब्रांडिंग पे ध्यान दो, खाली Ads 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 करते और आप अपने परफॉर्मेंस मार्केटिंग agency को एकदम प्रेशर करते रहोगे भाई सेल्स नहीं आ रही, सेल्स नहीं आ रही। हो सकता है वो सही लीड दे रहा हो, बट लोग आपके ब्रांड को देख के कन्विंस ना हो रहे हो। वो कह रहे हो कि यार मैं यहाँ नहीं जाऊँगा, ये दूसरा ब्रांड है जिससे मुझे कॉल बात हुई, इस पे तो मुझे जीएमबी की रेटिंग अच्छी लग रही है, इसने भाई Instagram पे बढ़िया फोटो वोटो डाल रखी है और अलग अलग इन्फ्लुएंसर ने इसके लिए वीडियो बना रखे हैं, तो इसका तो मुझे ज्यादा प्रॉमिसिंग लग रहा है, मैं यहाँ जाता हूँ। तो आपको ना ओवरऑल मार्केटिंग पे फोकस करना चाहिए, ओवरऑल ब्रांड बिल्डिंग पे फोकस करना चाहिए। अगर आप लॉन्ग टर्म जाना चाहते हो, अगर आप लंबा गेम खेलना चाहते हो, ब्रांड बिल्डिंग फोकस करो। अगर आप शॉर्ट टर्म खेलना चाहते हो यार ठीक है किसी तरीके से पैसे आ जाएं, सेल्स आ जाएं, तो तो कोई पॉइंट ही नहीं है, फिर आप कुछ भी करो। एंड लास्ट पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट, हर दिन कैंपेन में चेंज करते रहना। आज कैंपेन लॉन्च किया, एक क्लिक गलत आ गई, दो क्लिक आए, तुरंत कीवर्ड्स बंद कर दिए, तुरंत कैंपेन चेंज कर दिए, बजट तुरंत बढ़ा दिया, तुरंत बजट कम कर दिया। ये सारी चीज बहुत सारे लोग करते हैं, खास करके इंडिया में जितने भी बिजनेस ओनर, या तो वो खुद करते हैं या तो जो उनका कैंपेन मैनेज कर रहा है उसके पीछे पड़ जाते हैं कि भाई करो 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 करो। कैंपेन चलाओ, एक हफ्ते उसको चलने दो। अगर आपने टेक्निकल सही से सेटअप किया है तो, तो अगर आपको टेक्निकली कैंपेन सही से सेटअप करने, ये वाला मेरा आप Google Ads का कंप्लीट कोर्स देख सकते हो, ठीक है। मैंने पूरा कोर्स बना रखा है। Facebook Ads देखना है तो ये कोर्स देख लो। सबसे ज्यादा व्यूज आए इस कोर्स पे, चौदह हजार से भी ज्यादा अभी तक व्यूज आ चुके हैं जब से मैंने पब्लिश किया है रिसेंटली अभी, ठीक है। अगर आपने टेक्निकली कैंपेन सही सेटअप किए हैं, आपको रिस्पॉन्स आएगा ही आएगा। अगर आपका डेंटल क्लिनिक है, मेरी ये वाली केस स्टडी देख लो, यहाँ से मैंने बहुत अच्छे रिस्पॉन्स जनरेट किए, इसको देखकर आप अपने बिजनेस को बढ़ा सकते हैं। अगर आपका स्किन क्लिनिक है, आप ये वाली केस स्टडी देख सकते हो। अगर आपका वेडिंग फोटोग्राफी का बिजनेस है तो आप ये वाली केस स्टडी देख सकते हो। रियल एस्टेट का बिजनेस है तो ये वाली केस स्टडी देख लो। मैंने भर भर के केस स्टडीज बनाई है क्योंकि मैंने ठान लिया भाई हर बिजनेस ओनर को ना बढ़ाना है, उसको सेल्स आनी चाहिए। अगर आपने नहीं सीखा है तो आप इन केस स्टडीज के थ्रू सीख सकते हो। सीखने के बाद ध्यान रहे, कैंपेन सेटअप करो और एक हफ्ते चलने दो, डेटा आने दो और फिर डेटा के बेस पे चेंजेस करो। अगर चेंज करो उसके पीछे बेस होना चाहिए। विदाउट डेटा या विदाउट बेस चेंजेस मत करिए प्लीज, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ये तो कैंपेन नहीं चलेंगे, पैसे आपके बर्बाद होंगे और मुझे नहीं अच्छा लगेगा। ये तीन गलती आपको नहीं करनी है अगर आप अपना बिजनेस स्केल अप करना चाहते हो। अगर आप इस चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं इस तरह की और भी वीडियो शेयर करने वाला हूं। क्योंकि मैंने ठान लिया है कि जितने भी बिजनेस हैं मुझे उनको बढ़ाना है, उनको मुझे ग्रो करना है। अभी नेक्स्ट वीक बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाले हैं, ऐसे वीडियोस जिसमें शॉर्ट शॉर्ट प्रूवन स्ट्रैटेजी है किसी भी बिजनेस को ग्रो करने के। How we generated high quality leads for this salon through Google Ads using Spark, S P A R K method.